Welcome back friends, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे class 9 science ncert का chapter 7 diversity in living organisms. तो डाइवर्सिटी का मीनिंग होता है डिफरेंट, मतलब विविधता, diversity in living organism. अब जो हमारी अर्थ है इसके ऊपर millions of living organism present हैं, ठीक है, जैसे कि plants, animals, micro organisms, bacteria, virus, ये सब क्या है, एक तरह के लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं। तो इस वाले चैप्टर में हमें बताया गया है कि हमारी अर्थ के ऊपर millions of living organisms present है और इनको हम किस तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं, जैसे कि किस में कितना डिफरेंस है। अब यहाँ पे मिलियंस ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं तो इनको वन बाय वन नहीं पढ़ सकते, तो हमने क्या किया, इनको एक तरह का क्लासीफाई किया, इनको ग्रुप्स में डिवाइड किया और उसके बेसिस पे हमने इसको पढ़ा। देखो एग्जाम्पल के आप समझ सकते हो, जैसे एक एग्जाम्पल है साइंस, ठीक है, एक साइंस बुक है और साइंस बुक को हमने तीन चीज़ों में डिवाइड किया, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में और बायो में। अब मान लो टेन चैप्टर्स हैं, टेन में से कुछ चैप्टर्स फिजिक्स को दिए, कुछ केमिस्ट्री को, कुछ बायो को, तो हमने क्या किया, यहाँ पे टेन चैप्टर को डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब टेन में से मान लो थ्री चैप्टर एक जैसे थे, टू चैप्टर एक जैसे थे, तो एक जैसे जो चैप्टर थे उन्हें फिजिक्स में डाल दिया, जो यहाँ पे सेकंड वाला एक जैसा था उसे इसमें डाल दिया, है ना। तो इस तरीके से हम यहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को भी डिवाइड करते हैं, ठीक है। अब आगे थोड़ा सा एक तरह का चार्ट दे रखा है, पहले उसको पढ़ते हैं, उसके बाद चैप्टर स्टार्ट करेंगे। देखो इस चार्ट से आप ऑर्गेनिजम्स के बारे में और अच्छे से समझ पाओगे। देखो जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वे दो चीज़ों में डिवाइडेड हैं, एक तो प्लांट्स में और एक एनिमल्स में, ठीक है। अब एक है प्रोकैरियोटिक सेल और एक है यूकैरियोटिक सेल्स। सेल्स के बारे में हम पिछले वाले चैप्टर्स में सबको डिटेल में पढ़ चुके हैं। अब देखो सेल्स के बीच में क्या होता है, एक तरह का न्यूक्लियस होता है, यहाँ भी न्यूक्लियस है, यहाँ भी न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस के पास क्या होती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, और सेल के पास होती है सेल वॉल, ठीक है। तो यूकैरियोटिक सॉरी प्रोकैरियोटिक सेल्स को इस तरह के सेल्स होते हैं, ना ही तो इनके पास न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती और ना ही सेल वॉल होती, ठीक है। अब यहाँ पे यूकैरियोटिक भी दो तरह के हैं, यूनिसेलुलर होता है और एक होता है मल्टी सेलुलर। मल्टी मतलब मल्टी से मतलब काफ़ी सारे, एक से ज़्यादा सेल्स होता है उन्हें हम कहते हैं मल्टी सेलुलर, और एक से कम मतलब एक, यूनी मतलब वन, ठीक है। अब यहाँ पे भी देखो यूनिसेलुलर है, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, पर यहाँ का मतलब अलग है और यहाँ का मतलब अलग है। यूकैरियोटिक में जो यूनिसेलुलर होते हैं उनके अंदर सेल वॉल भी होती है और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी होती है, पर जो प्रोकैरियोटिक में यूनिसेलुलर होते हैं ना उनके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है ना ही उनके अंदर सेल वॉल होती है। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए मोनीरा, ठीक है। अब यहाँ पे यूकैरियोटिक दो तरह के हैं, एक तो, एक तो यूनिसेलुलर और एक मल्टीसेलुलर। यूनिसेलुलर का एग्जाम्पल है प्रोटिस्टा, ठीक है। अब हम बात करते हैं मल्टीसेलुलर की। हमारी बॉडी भी एक तरीके से मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म से बना है ना, हमारी बॉडी के अंदर भी काफ़ी सारे सेल्स हैं, ऐसा नहीं कि यूनिसेलुलर सेल्स से बनी है, हमारी बॉडी भी एक तरह के मल्टी सेलुलर सेल्स से ही मिलकर बनी है। अब मल्टी सेलुलर भी दो तरह के होते हैं, एक तो विद सेल वॉल और एक होता है विदाउट सेल वॉल। अब मान लो दो सेल्स हैं, दोनों कैसे हैं, एक तरह के मल्टी सेलुलर सेल्स हैं। अब मान लो इसके अंदर तो सेल वॉल है और इसके अंदर सेल वॉल नहीं है, ठीक है। जिसके अंदर सेल वॉल नहीं है उसे हम कहेंगे एनिमेलिया। एनिमेलिया मतलब एनिमल, एनिमल के जो सेल्स होते हैं उनके पास सेल वॉल नहीं होती, ठीक है। हमने यहाँ क्या पढ़ा, ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ा। ऑर्गेनिज्म दो तरह के होता है, प्लांट्स और एनिमल्स। अब यहाँ पे बात होती है प्रोकैरियोटिक सेल्स की और यूकैरियोटिक सेल्स की।
प्रोकैरियोटिक्स में तो एक है यूनिसेलुलर जिसका एग्जाम्पल है मोनीरा। यूकैरियोटिक्स में दो चीज़ें हो जाती हैं, यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर। यूनिसेलुलर का एग्जाम्पल है प्रोटिस्टा, ठीक है। प्रोटिस्टा यहाँ पे किसमें आता है, यू यूकैरियोटिक वाले में, ठीक है। यहाँ मोनीरा आता है प्रोकैरियोटिक वाले में। अब यहाँ पे मल्टी सेलुलर है, मल्टी सेलुलर के दो पार्ट हुए, with cell wall without cell wall, है ना। दो सेल्स हैं, मान लो इसके पास सेल वॉल है और इसके पास सेल वॉल नहीं है, तो जिस सेल्स के पास सेल वॉल नहीं है उसका एग्जाम्पल है एनिमलिया। एनिमलिया से मतलब एनिमल। और जिसके पास सेल वॉल है वो दो चीज़ों में डिवाइड है, डू नॉट परफॉर्म फोटोसिंथेटिक और एबल टू परफॉर्म फोटोसिंथेटिक। अब इसका मतलब समझते हैं। देखो यहाँ पे विद सेल वॉल, सेल किसमें होता है, देखो जैसे सेल है, सेल वॉल सिर्फ उन सेल्स के पास होती है, प्लांट सेल्स के पास, ठीक है। किस सेल्स का, प्लांट सेल्स के पास। अब प्लांट सेल में कुछ सेल्स तो फोटोसिंथेटिक का प्रोसेस परफॉर्म करता है, पर कुछ सेल ऐसे होते हैं जो कि फोटोसिंथेटिक का प्रोसेस परफॉर्म नहीं करते, उनको हम कहते हैं प्लांटियाई। और जो परफॉर्म करते हैं उन्हें हम जो परफॉर्म नहीं करते उन्हें हम कहते हैं फंगी, और जो परफॉर्म करते हैं उन्हें हम कहते हैं प्लांटाई। तो अब यहाँ पे आप समझ गए होंगे, ठीक है। फाइव किंगडम्स ऑफ क्लासिफिकेशन। अब हमने क्या पढ़ी, पांच तरह की किंगडम क्लासिफिकेशन पढ़ी। पांच तरह की मतलब देखो, एक तो हुआ मोनीरा, एक हुआ प्रोटिस्टा, एक हुआ फंगी, प्लांटाई और एनिमेलिया, ठीक है। इनको यहाँ पे याद कर सकते हो। अब हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। Have you ever thought of the multitude of life forms that surround us? Each organism is different from the other to a lesser or greater extent. क्या कभी आपने अपने आसपास के जो लाइफ, जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं आपके आसपास, कभी उनको वॉच किया है? ईच ऑर्गेनिज्म, जितने भी हमारे आसपास लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं, सबके बीच में थोड़ा डिफरेंस होता ही है। क्या तो थोड़ा होगा, क्या थोड़ा थोड़ा ज़्यादा होगा, है ना। सबके बीच में कुछ ना कुछ डिफरेंस होता ही है। For example, consider yourself and a friend. अब आप अपने और अपने फ्रेंड को ही ले लो, आपको और आपके फ्रेंड में कितना ज़्यादा डिफरेंस होगा, जबकि हम क्या हैं, दोनों एक तरह के ह्यूमन हैं, आप भी ह्यूमन हो और आपका फ्रेंड भी ह्यूमन है, पर दोनों में कुछ ना कुछ डिफरेंस है, है ना। Are you both of the same height? क्या आपकी हाइट बिल्कुल सेम है? आपकी जो नोज़ है आपकी और आपकी फ्रेंड की नोज़ बिल्कुल सेम है, हैंड स्पैन बिल्कुल सेम है, है ना। तो ऐसा नहीं है, कुछ ना कुछ डिफरेंस ज़रूर होगा, ठीक है। However if we were to compare ourself and our friend with a monkey, what would we say? पर अगर देखो हमने अपने आप को देखो, ये हैं हम, ठीक है, अब मान लो ये हम हैं और यहाँ पे ये हमारा फ्रेंड है, हमने अपने आप को फ्रेंड से कंपेयर किया तो मान लो आपकी सिक्सटी ट्वेंटी परसेंट सेम निकला, ठीक है, क्या निकला, ट्वेंटी परसेंट क्या निकला, सेम निकला। अब यहाँ पे अगर हम अपने आप को मंकी से कंपेयर करते हैं, हैं ये मंकी है, अगर हम अपने आप को मंकी से कंपेयर करते हैं तो आप सोचो कितना सेम निकलेगा। यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट सेम निकला तो यहाँ पे उसी फाइव परसेंट सेम निकलेगा, है ना। तो ये चीज़ यहाँ पे डिफरेंस उन्होंने बता रखा है कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं सबके बीच में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस जरूर होता है, ठीक है। अब, अब आपने अपने आपके फ्रेंड को कंपेयर किया तो कम डिफरेंस निकला, मंकी से कंपेयर किया तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस निकलेगा। अगर हम अपने आप को कंपेयर करते हैं काउ से तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस निकलेगा, है ना। तो यहाँ पे इसका मतलब यही है।
अगर हम एक्टिविटी 7.1 करें तो इसके अंदर हमें एक देसी काउ लेनी है और एक लेनी है जर्सी काउ। देसी काउ और जर्सी काउ के बीच का डिफरेंस भी काफ़ी ज़्यादा होता है, जैसे कि वहाँ कलर का डिफरेंस होता है, है ना। तो इस तरीके से हम यहाँ पे इनका डिफरेंस देख सकते हैं। In this activity we had to decide which characteristic were more important in forming the desired category. तो इस वाली एक्टिविटी में क्या इंपॉर्टेंट है, इनकी करेक्टरिस्टिक्स को डिसाइड करना कि इनके बीच में क्या क्या डिफरेंस है। Were more important in forming the desired category. एक तरीके की डिजायर्ड कैटेगरी को बनाने के लिए हमें इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स को यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, डिसाइड करना पड़ेगा। Now think of all different form in which life occur on the earth. अब आप सोचो आपकी जो अर्थ पे जितने भी लाइफ रह रहे हैं उनके बारे में आप सोचो। ऑन वन हैंड, अब मान लो एक तरफ हमने रखा बैक्टीरिया जिसका साइज क्या है, फ्यू माइक्रोमीटर, ठीक है, जिसका साइज क्या है, फ्यू माइक्रोमीटर। और दूसरी तरफ हमने रखा है यहाँ पे रेडवुड ट्रीज, कैलिफोर्निया के जो रेडवुड ट्रीज होते हैं उनको रखा और ब्लू वेल को रखा। अगर यहाँ पे देखो बैक्टीरिया है, ठीक है, बहुत छोटे छोटे बैक्टीरिया हैं और यहाँ पे है ब्लू वेल और क्या है कैलिफोर्निया ट्रीज है। तो आपको इनके बीच में क्या डिफरेंस दिखेगा, इनके बीच में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होगा, साइज का डिफरेंस, कलर का डिफरेंस, है ना। सम पाइन ट्रीज लाइफ, अब मान लो पाइन ट्रीज हैं, पाइन ट्रीज यहाँ पे हज़ारों साल जिंदा रह जाते हैं, पर जो मॉस्किटोज है मतलब मच्छर वच्छर हैं, इंसेक्ट्स हैं, ये सब तो सिर्फ कुछ ही दिनों में मर जाते हैं, ठीक है। तो इनके बीच में भी डिफरेंस है। Life also ranges from colourless और even transport worms to brightly coloured birds and flowers. अब मान लो कुछ एनिमल्स, आप कह सकते हो कुछ एनिमल्स या फिर कुछ प्लांट्स तो ऐसे होते हैं जिनके पास कोई कलर नहीं होता, वे वाइट से भद्दा सा कलर होता है उनका, पर कुछ प्लांट और कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जिनके पास काफ़ी ज़्यादा कलरफुल कलर होता है, जैसे कि रोज़, लोटस, बटरफ्लाई, इनके पास कितने अच्छे अच्छे कलर होते हैं, है ना। तो इनके बीच में भी एक तरह का डिफरेंस होता है। तो हमने यहाँ पे क्या सीख, क्या हमें, हमने यहाँ पे क्या पढ़ा कि सभी living organisms के अंदर कुछ ना कुछ डिफरेंस होता है। The bewildering variety of life around us has evolved on the earth over millions of years. तो diversity का यहाँ पे हमें क्या मीनिंग समझ में आता है, diversity variety of living organisms. हमारी अर्थ के ऊपर बहुत बहुत सारी living organisms हैं, है ना, कुछ अराउंड आप कह सकते हो 1.8 मिलियन, ठीक है, हैज एवॉल्व। एवॉल्व से क्या मतलब है, देखो अब मंकी को ह्यूमन बनने में यहाँ पे मिलियंस ऑफ ईयर लग गए। ऐसी हमारी अर्थ पर जितने भी, हमारी अर्थ पर जितने भी living organisms रहते हैं सबको एवॉल्व होने में, सबको कुछ ना कुछ बनने में मिलियंस ऑफ ईयर्स लगे हैं। However we do not more than a tiny fraction of this time. अब हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम इनको वन बाय वन पढ़ें, तो हम क्या करेंगे, इनको क्लासीफाई करेंगे, इनका एक तरह का ग्रुप बनाएंगे। So we can not to look at them one by one, instead we look for similarities among the organisms. अब हम क्या करेंगे, जैसे कि मान लो एक ऑर्गेनिज्म ये है, एक ये है, एक ये है, तो क्या करेंगे, इनका ग्रुप बनाएंगे कि इन वालों ऑर्गेनिजम्स को एक रख लो, एक जगह रख लेते हैं, इनको एक जगह, इनको एक जगह, तो हमें पढ़ने में ईजी होगा, ठीक है। In order to make relevant group to study the variety of life forms, we need to decide while characteristic decide more, है ना। अब यहाँ पे in order to make relevant group, इनके relevant group ना कि हम इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स को देखें कि इनमें से कौन सी कैरेक्टरिस्टिक बिल्कुल सिमिलर हो रही हैं।
This would create the main broad groups of organisms within the groups smaller sub groups. Sub groups मतलब छोटे छोटे ग्रुप्स होते हैं ना, उनको हम कहते हैं sub groups, will decide by less important characteristics. अब हम यहाँ पे पढ़ते हैं 7.1 what is the basis of classification. ठीक है, अब इससे हम समझेंगे कि हम किस तरीके से ग्रुप को क्लासीफाई कर सकते हैं। Attempts at classification living things into group have been made since time immemorial. देखो अब यहाँ पे जो हमारी क्लासिफिकेशन हो रही है living organisms की, वो काफ़ी पहले टाइम से होती आ रही है। यहाँ पे ग्रीक थिंकर एरिस्टोटल थे, इन्होंने क्लासीफाई किया था एनिमल्स को कैसे, उनके लिव्ड मतलब उनके जिस जगह पे वे रहते हैं उनके हैबिटेट के अकॉर्डिंग, उनके हैबिटेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे उन्होंने क्लासीफाई किया था एनिमल्स को। जो लैंड पे रहते हैं उनको अलग किया, जो वाटर पे रहते हैं उनको अलग, और जो एयर में रहते हैं उनको अलग किया। ठीक है, इस तरीके से इन्होंने यहाँ पे इसको क्लासीफाई किया। This is very simple way for looking. ये एक तरह का सिंपल वे था कि हम यहाँ पे इनको इस तरीके से क्लासीफाई करें, बट मिसलीडिंग टू, बट एक तरह का ये मिसलीडिंग रहा, मतलब ये अच्छा नहीं रहा, आप कह सकते हो ये अच्छा नहीं रहा। क्योंकि देखो for example animals that we live in the sea, अब देखो जैसे कोई एनिमल्स हैं जो कि सी में रहते हैं, जो कि पानी में रहते हैं, जैसे कि corals, whales, octopus, starfish, shark, इनमें कितना कितना ज़्यादा डिफरेंस है, है ना। तो इनको हम एक ग्रुप में नहीं रख सकते। जैसे कि आप लैंड में ले लो, लैंड में एक है डॉग और एक है एलिफेंट, एलिफेंट और डॉग में कितना डिफरेंस है, है ना। तो यहाँ पे ये एक तरह का क्या रहा, मिसलीडिंग रहा। In fact habitat is the only point they share in common. तो यहाँ पे इन्होंने क्या करा, इन्होंने सिर्फ हैबिटेट मतलब इनके इलाका जहाँ पे रह रहे हैं उसके हिसाब से इन्होंने यहाँ पे इसका क्या कर दिया, इनका ग्रुप बना दिया। This is not an appreciate way for making group. तो ये एक तरह का सही वे नहीं था कि हम इस तरीके से ग्रुप बनाएं और इनको स्टडी करें। We therefore need to decide which characteristic to be used as the basis for making the broadcast division. अब हमें ब्रॉडेस्ट, ब्रॉडेस्ट डिवीजन बनाने के लिए इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स को चूज करना था, डिसाइड करना था। Then we will have to pick the next set of the characteristic. उसके बाद हम यहाँ पे इनकी कैरेक्टरिस्टिक को सिलेक्ट करेंगे सब ग्रुप बनाने के लिए। This process of classification within each group can then continue using new characteristic each time. अब हम यहाँ पे कुछ अलग कैरेक्टरिस्टिक्स से यहाँ पे ग्रुप्स बनाएंगे। Before we go on, group बनाने से पहले हमें पता होना चाहिए कैरेक्टरिस्टिक्स का मीनिंग क्या होता है। देखो कैरेक्टरिस्टिक का मीनिंग होता है कि देखो जैसे कि एक पर्सन ये है और एक पर्सन ये है, इनके अंदर कितना डिफरेंस है, ये छोटा है, ये बड़ा है, इसका हेयर कलर, इसका हेयर कलर, इनका हैंड स्पैन है ना। तो कैरेक्टरिस्टिक का मतलब यही होता है। When we are trying to classify a diverse group of organisms we need to find ways in which some of them are similar enough to be thought of together. हमें ग्रुप बनाने के लिए देखो एक ग्रुप ये है और एक ग्रुप ये है, अब यहाँ पे चार पांच सामान है, अब इसमें कौन से आना है, इसमें कौन सा आना है, तो मान लो इनमें से तीन तो एक जैसे दिखते हैं, इनमें से दो एक जैसे दिखते हैं, तो दो को इसमें डाल देंगे, तीन को इसमें डाल देंगे। तो इस हिसाब से हम ग्रुप बनाते हैं कि किसमें ज़्यादा सिमिलैरिटी है, ठीक है। This way in fact are detail of appearance और behaviour in other word form and function. हम बिहेवियर और उनके फंक्शन के ऊपर भी यहाँ पे उनके कैरेक्टरिस्टिक को चूज कर सकते हैं।
What we mean by characteristic is a particular feature और पर्टिकुलर फंक्शन। एक तरह का पर्टिकुलर फीचर हो और एक तरह का पर्टिकुलर फंक्शन हो, तो उसके हिसाब से भी कैरेक्टरिस्टिक को चूज किया जाता है। That most of us have five fingers on each hand is thus a characteristic. जैसे कि हमारे में से बहुत लोग ऐसे होते हैं, अधिकतर लोग सभी ऐसे होते हैं कि जिनके हाथ में पांच फिंगर होती हैं, ठीक है, फाइव फिंगर्स होती हैं, तो ये भी एक तरीके का है, कैरेक्टरिस्टिक है, ठीक है। आगे चलते हैं। Now to understand how most some characteristic are decided. अब कैरेक्टरिस्टिक को समझने के लिए एक एग्जांपल और लेते हैं, जैसे कि हमें मान लो एक built, a stone wall is built. अब मान लो हमें एक दीवार बनानी है, तो उसको हम किस तरह बनाएंगे, उसके लिए हमें किसकी जरूरत पड़ेगी, स्टोन्स की, ईंटों की जरूरत पड़ेगी, पत्थरों की जरूरत पड़ेगी। The stone use will have different shape and size. अब जो स्टोन्स हैं वो अलग शेप के होते हैं, अलग साइज के होते हैं। The stone at the top of the wall will not the influence the choice of the stones that come below them. अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अगर हमें कोई दीवार बनानी है, मान लो ईंटें हैं, अब ऐसा तो नहीं कि देखो एक ईंट मान लो ऐसी है, एक ईंट ऐसी है और एक ईंट ऐसी है, ठीक है, इस तरीके की यहाँ पे बहुत सारी ईंट है अलग अलग साइज़ की। तो हम ऐसा तो नहीं कि यहाँ पे ऐसी लगा नीचे, देखो अब दीवार कैसे बनती है, मान लो एक ये बनेगी, फिर ये यहाँ पे आएगी, फिर ये यहाँ पे, इस तरीके से यहाँ पे दीवार है ना, इस तरीके से यहाँ पे दीवार बनती चली जाएगी। तो जो यहाँ पे नीचे वाली लेयर है, इसके पास क्या होना चाहिए, इसके पास सिर्फ एक तरह के स्टोन होना चाहिए। इसका साइज मान लो इस तरह का साइज है, ठीक है, तो इस तरह का साइज ही रहना चाहिए। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे ऐसा आ जाएगा, फिर यहाँ पे ऐसा, फिर ऐसा, इनका साइज बिल्कुल सेम रहना चाहिए, है ना। तो ये भी एक तरह की यहाँ पे स्टोन की कैरेक्टरिस्टिक है, उनके शेप्स और साइज की, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे उन्होंने लिख रखी है। तो कैरेक्टरिस्टिक का मीनिंग क्या होता है, उनके अंदर क्या सिमिलर है, क्या डिफरेंट है, किस हिसाब से उनको ग्रुप में डाल सकते हैं। Nowadays we look at many inter related characteristic. आजकल हम कुछ इंटर रिलेटेड कैरेक्टरिस्टिक भी देख सकते हैं। Starting from the nature of the cells. आजकल ना जो कैरेक्टरिस्टिक है ना वो सेल के नेचर से भी सिलेक्ट की जाती हैं in order to classify living organism को क्लासीफाई करने के लिए हम सेल्स की मदद से भी कुछ कैरेक्टरिस्टिक को निकाल सकते हैं। जैसे कि मान लो एक है यूकैरियोटिक सेल और एक है प्रोकैरियोटिक सेल। यूकैरियोटिक सेल जो है उन्हें एक तरफ रख लो, प्रोकैरियोटिक सेल्स है उन्हें एक तरफ रख लो, तो एक तरह का ग्रुप बन जाएगा, है ना। तो इस तरीके से हम सेल्स के ऊपर भी ग्रुप को बना सकते हैं। अब वही चीज़ हम यहाँ पे पढ़ेंगे किस किस क्या क्या एग्जाम्पल हैं सेल्स के। Eukaryotic cells has membrane bound organelles including a nucleus which allow cellular process to be carried out. अब यूकैरियोटिक सेल्स किस तरह के सेल्स होते हैं, जिनके पास मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स होते हैं। मतलब यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर जितने भी ऑर्गेनल्स हैं सबके पास क्या होना चाहिए, एक तरह की मेम्ब्रेन होनी चाहिए, न्यूक्लियस के पास न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होनी चाहिए। तो उस तरह के सेल्स को हम क्या कहेंगे, यूकैरियोटिक सेल्स कहेंगे। Therefore organism we do not have a clearly demarcated nucleus and other organelles will need to have their biochemical pathways. अब देखो यूकैरियोटिक सेल्स एक हो गए, और एक कुछ ऐसे सेल्स भी होते हैं जिनके पास ना ही तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, है ना, ना ही उसके पास न्यूक्लियस का न्यूक्लियस भी नहीं होता कुछ के पास, तो कुछ के पास मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स भी नहीं होते, है ना। तो इस तरह के सेल्स का नाम कुछ और होता है, है ना। तो यहाँ पे हम इस तरह से भी कैरेक्टरिस्टिक को डिफाइन कर सकते हैं।
क्लियरली डेमोक्रेटिक। अब देखो जैसे कि यूकैरियोटिक सेल्स हैं और प्रोकैरियोटिक सेल्स हैं, इन दोनों के बीच की जो केमिकल एक्टिविटीज़ होती रहती हैं सेल्स के अंदर वो भी अलग होती हैं, है ना। This will have an effect on every aspect of cell design. अब सेल डिजाइन भी अलग होएगा। Further, in nucleated cells will have the capacity to participate in making a multicellular organism because they can take up a specialized function. अब देखो जो न्यूक्लिएटेड सेल्स होते हैं, जिन सेल्स के पास न्यूक्लियस होता है, वुड हैव द कैपेसिटी, उनके अंदर इतनी कैपेसिटी रहती है कि वो एक तरह का मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बना पाए, क्योंकि उनके पास क्या रहता है, स्पेशलाइज्ड फंक्शन रहता है। देयरफॉर तो हम कह सकते हैं न्यूक्लियस भी एक तरह का क्लासिफिकेशन का बेसिक कैरेक्टरिस्टिक है, ठीक है। इसके अंदर ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि हम कह सकते हैं कि न्यूक्लियस भी यहाँ पे क्लासिफिकेशन कर सकता है। आगे चलते हैं। Do all the cells occur singly, are they group together and do they live as an individual group. अब मान लो सेल्स हैं, क्या तो सेल्स सिंगल होंगे, क्या सेल ग्रुप में होंगे, ठीक है। Cells that group together to form a single organism. अब जो सेल ग्रुप में होंगे वे एक तरह का सिंगल ऑर्गेनिज्म बनाएंगे। Use of the principle of division of labour. और, और देखो अब हमारी बॉडी में क्या है, एक तरह के मल्टी सेलुलर सेल्स हैं, बहुत सारे सेल्स हैं हमारी बॉडी में। तो वो क्या करते हैं, डिवीजन ऑफ लेबर करते हैं। डिवीजन ऑफ लेबर से मतलब कोई सेल्स कोई काम कर रहा है, कोई सेल कोई स्पेशल काम कर रहा है, अलग अलग सेल अपना अपना काम करते हैं। In such a body design, इस तरह की बॉडी में जो सेल्स होते हैं will not be identical, instead groups of cells will carry out specialised function. Group of cells से मतलब क्या है, टिश्यू। टिश्यू का चैप्टर हमने पढ़ा है, सेल्स को मिला के क्या बनता है, जिनका एक तरह का टिश्यू बनता है। तो सभी टिश्यू, सभी ग्रुप ऑफ सेल्स एक तरह का अपना स्पेशलाइज्ड फंक्शन को परफॉर्म करते हैं। This make a very distinct in the body designs of organisms as a result an amoeba. अब जैसे कि देखो बहुत सारे सेल्स ऐसे होते हैं जो कि अपना डिज़ाइन चेंज करते रहते हैं, जैसे कि अमीबा, अमीबा कोई भी शेप ले सकता है, है ना। ऐसे बहुत सारे सेल्स होते हैं जो अपनी शेप कभी चेंज ही नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसके बेसिस पे भी हम यहाँ पे करैक्टरिस्टिक कर सकते हैं। ड्यू ऑर्गन, अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन निकल के आता है कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं, जितने भी, जितने भी living organism, organisms हैं, वे सबके सब क्या फोटोसिंथेटिक का प्रोसेस करते हैं? इसका आंसर है नो, बिल्कुल भी नहीं। सिर्फ प्लांट्स होते हैं जो कि फोटोसिंथेटिक का प्रोसेस करते हैं, ठीक है। Being able to produce their own food, क्योंकि देखो हम तो खा सकते हैं अपने हाथों से, प्लांट्स जो एनिमल्स होते हैं वे घूमते हैं, है ना, वे घूमते हैं और वे खाना खाते हैं। तो जो प्लांट्स होते हैं वो फोटोसिंथेटिक प्रोसेस से फूड को अपने अंदर लेते हैं, ठीक है। और उनका बॉडी डिज़ाइन भी उसके हिसाब से होता है, है ना। अब हमारा बॉडी डिज़ाइन ऐसा थोड़ा ना कि हम सिर्फ एक जगह खड़े रहेंगे, हम घूम सकते हैं, पर प्लांट्स घूम नहीं सकते, उनका बॉडी डिज़ाइन कुछ इसी तरह का होता है। Of the organisms that perform photosynthetic plants, what is the level of the organisms of their body. अब यहाँ पे उन्होंने क्वेश्चन पूछा है जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं दैट परफॉर्म, जैसे कि प्लांट्स है, अब प्लांट्स क्या कर रहा है, फोटोसिंथेटिक प्रोसेस को परफॉर्म कर रहा है, तो इस तरह के ऑर्गेनिजम्स का ऑर्गेनाइजेशन लेवल कैसा होता है? इनका ऑर्गेनाइजेशन लेवल होता है, जैसे कि देखो दो तरह के होता है, एक तो होता है शूट लेवल और एक होता है रूट लेवल। शूट लेवल से मतलब आप कह सकते हो जो कि जो प्लांट पार्ट्स मिट्टी से बाहर निकल के रहते हैं, और रूट लेवल जो प्लांट की रूट्स होती हैं वे मिट्टी के अंदर रहती हैं। तो जो मिट्टी के अंदर है उसे हम कहेंगे रूट लेवल, और जो प्लांट्स पार्ट जो प्ला, पा, प्लांट पार्ट्स मिट्टी से बाहर है उन्हें हम कहेंगे shoot level. Of the animals, how does this individual body develop and organization in different parts. अब देखो जो एनिमल्स हैं उनके अंदर बॉडी डेवलप किस तरह होती है and organisation in different parts, और उसके अलग-अलग एनिमल्स की बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स को ऑर्गेनाइज किस तरीके से करती है। What are the specialised organs found for different function, और इनके अंदर स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स कहाँ पे मिलता है जो कि अलग-अलग फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं, उसका आंसर हम देखेंगे आगे। We can see that even in this few questions that we have asked, hierarchy is developing. अब देखो हमने ऊपर से कुछ ही क्वेश्चंस पढ़े और उनसे यहाँ पे हमारा ग्रुप बनना शुरू हो गया। जैसे कि हमने पढ़ा था सेल्स के बारे में, सेल्स में हमने पढ़ा प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक सेल्स को एक तरफ कर लो और यूकैरियोटिक सेल्स को एक तरफ कर लो तो एक तरह का ग्रुप बन जाएगा। हमने नीचे क्या पढ़ा, बॉडी का डिवाइस, मतलब जो बॉडी होती है उनका डिज़ाइन अलग तरह का होता है, खाने लेने का प्रोसेस अलग अलग होता है, तो उस तरीके से हम ग्रुप बना सकते हैं। ठीक है, अब जो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस है वो सिर्फ प्लांट्स में होता है और किसी में नहीं होता। तो इस तरीके से हम कुछ ही क्वेश्चन से हमारा यहाँ पे एक तरह का हायरार्की डेवलप होना शुरू हो गया। The characteristic of body design used for classification of plants will be very different from those important for classifying animals. अब जो यहाँ पे हमने कैरेक्टरिस्टिक पढ़ी, जो बॉडी डिजाइन की हमने कैरेक्टरिस्टिक पढ़ी, वो यहाँ पे यूज फॉर क्लासिफिकेशन, वो यहाँ पे किस में यूज आएगी, किसके क्लासिफिकेशन में यूज आएगी, प्लांट्स की क्लासिफिकेशन में कि वो एनिमल से अलग हैं। This is because the basic design are different based on the need to make their own food. अब यहाँ पे इनका बेसिक डिज़ाइन अलग क्यों है, क्योंकि इनका फूड, इनका खाना खाने का तरीका भी अलग है। प्लांट जो है वे फूड को कैसे एक्वायर करते हैं, प्लांट अपने अंदर फूड को लेता है फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से, और एनिमल्स कैसे एक्वायर करते हैं, एनिमल्स कैसे लेते हैं घूम के। Therefore these design features having a skeleton for examples are to be use to make sub groups. इन वाली कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे हम सब ग्रुप्स को बना सकते हैं ब्रॉड ग्रुप्स को छोड़ के, रेदर देन मेकिंग, है ना, ब्रॉड ग्रुप्स को छोड़ के यहाँ पे सब ग्रुप को फॉर्म कर सकते हैं। वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं पार्ट टू में। Thank you for watching.